और Bahraich से इस वक्त की बड़ी खबर है, आपको बताएं पांचवा आदमखोर भेड़िया भी पकड़ा गया है। वन विभाग को एक बड़ी सफलता मिली है। सुबह सुबह ये ऑपरेशन चलाया गया और उसके बाद इस आदमखोर भेड़िए को पकड़ लिया गया है। चार भेड़िए पहले पकड़े जा चुके थे, पांचवा भेड़िया आज सुबह पकड़ा गया। वन विभाग को एक बड़ी कामयाबी मिली है। जो पूरा ग्रुप था उसे तोड़ा गया है। इस हिसाब से पांचवा भेड़िया पकड़ा गया है, जिसे एक बड़ी सफलता मिली है। अब छठे भेड़िए को पकड़ने की कोशिशें फिर से शुरू होंगी। सुबह सुबह रेस्क्यू चलाया गया, लोकेशन ट्रेस की गई थी और उस लोकेशन के आधार पर जब पहुंचे तो वहां जो पक पॉइंट थे वो मिले थे पहले, और जब फिर लोकेशन ट्रेस की गई तो वहीं आसपास भेड़िया नजर आया। तमाम टीम के साथ अधिकारी मौके पर पहुंचे और उसके बाद रेस्क्यू करने के बाद भेड़िए को पकड़ा गया है। तो फिलहाल आप भेड़िए की तस्वीर देख रहे हैं, पिंजरे में कैद किया गया।
ने पूरे Bahraich में अपने आतंक से आसपास के बत्तीस से भी ज्यादा गांवों में खौफ मचा रखा था। अब वन विभाग के जंजीरों में जकड़ा हुआ है। जिस आदमखोर ने अपने आतंक से पूरे इलाके को दहला दिया था, अब वन विभाग का दिया गया खाना खाएगा। यानी Bahraich से पांचवें भेड़िए का आतंक खत्म हो चुका है। वन विभाग का पिंजरा इस बात की गवाही दे रहा है और विभाग के अधिकारी पांचवें भेड़िए के पकड़े जाने की पुष्टि कर रहे हैं।
लेकिन इनकी आदतें खराब हो गई थी। आदमी के बच्चों को शिकार करने का इनकी आदतें खराब थी।
पांचवा आदमखोर तो पकड़ा गया, लेकिन पिंजरे में जीभ लपलपाते इस भेड़िए का खौफ बरकरार है और इसकी आंखों में उसका गुस्सा देखा जा सकता है। लेकिन हकीकत यह है कि अभी ऑपरेशन खत्म नहीं हुआ। वन विभाग और प्रशासन की टीम लगातार चौबीस घंटे आदमखोर भेड़िए को पकड़ने की कोशिश कर रही है, क्योंकि अब भी लंगड़े भेड़िए का खौफ बना हुआ है, क्योंकि लंगड़ा भेड़िया अब भी पकड़ा जाना बाकी है।
तो अभी लंगड़ा जो भेड़िया है वो पकड़ा जाना बाकी है, लेकिन राहत की बात ये है कि ये पूरा जो झुंड था, जो अटैक करता था, जो खूंखार हो चुका था, नरभक्षी हो चुका था, धीरे धीरे सब पर अटैक किया गया,
इतने दिन से लगातार छका रहा था आपको, आज आपने आखिरकार पकड़ लिया।
अरे आज काफी दिन से परेशान थे हम लोग, तो आज ड्रोन के बगैर सहारा से पकड़ा गया है, इसका चिन्ह देख के पैर का।
चारों को पकड़ा गया।
हाँ।
जी।
अच्छा, इससे पहले जो जिन भेड़ियों को मतलब पकड़ा गया था वो काफी एग्रेसिव थे, काफी आक्रामक थे, लेकिन ये भेड़िया काफी शांत है।
नहीं, अभी तो शांत होगा, पब्लिक वजह से शांत है ये।
हाँ।
हाँ, अभी तो बहुत उधम कर रहा था, पूरा नोच रहा था इधर।
अच्छा, तो लगातार अट्ठावन दिन की मेहनत आज जाके रंग लाई, अब बस एक बचा है।
जी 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 जी। एक बच्चा है बस।
तो देखिए खुश हुआ है मतलब इतने दिन से।
हाँ, खुश हैं, सब लोग खुश हैं।
तो ये आप देखिए, ये भेड़िया आज अट्ठावन दिन के बाद आज गिरफ्त में आया है Bahraich में, और अब इस भेड़िए को पकड़ा जा चुका है। ये सीधी एक्सक्लूसिव तस्वीर जी न्यूज़ पर हम लोग आपको दिखा रहे हैं। यही देखिए, यही वो सामने वो ये आदमखोर भेड़िया है।
और किस तरह से इसने बच्चों को निवाला बनाया, किस तरह से इसके झुंड ने बच्चों को निवाला बनाया। और अभी भी आप देखिए कितना एग्रेसिव है कि आंखों के अंदर आंखें डाले हुए हैं, आंख आंखों के अंदर आंखें लगातार मिला रहा है। तो ये इसकी एग्रेसिवनेस है। ये आप देखिए, ये आप देखिए इसको, ये आप देखिए इस आदमखोर भेड़िए को आप लगातार देख रहे हैं यहाँ पर जी न्यूज़ के ऊपर। ये आप देखिए कि किस तरह से करवट बदल रहा है, किस तरह से इधर उधर दाएं बाएं देख रहा है। इसको भोला भाला समझने की बिल्कुल भी चूक मत करिएगा, क्योंकि ये भोला भाला नहीं है, ये आदमखोर भेड़िया है जिसे आज जाकर वन विभाग की टीम ने पकड़ा है, दबोचा है। और ये आप देखिए, ये आप देखिए, ये आदमखोर भेड़िए की ये सीधी एक्सक्लूसिव तस्वीर जी न्यूज़ के ऊपर हम लोग आपको को लगातार दिखा रहे हैं। और अब देखिए इसको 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 पीछे करा जा रहा है और अब से कुछ ही देर में इसका भी परीक्षण किया जाएगा, मेडिकल जांच इसकी की जाएगी और उसके बाद इस आदमखोर भेड़िए को यहाँ से रवाना किया जाएगा जू की तरफ। कैमरा पर्सन राहुल राय के साथ शिवांक मिश्रा, जी मीडिया, बहराइच।
तो शिवांक हमारे सहयोगी जानकारी दे रहे थे कि ये वही खूंखार भेड़िया है जिसे अब पिंजरे में कैद कर लिया गया है। काफी मशक्कत के बाद काफी चुनौतीपूर्ण ये पूरा ऑपरेशन रहा है वन विभाग के लिए, आ, क्योंकि लोकेशन जब ट्रेस की जा रही थी भेड़िए को पकड़ा नहीं जा पा रहा था क्योंकि वो वहां से फरार हो जाता था। देर रात पूरी लोकेशन को ट्रेस किया गया क्योंकि रात में ऑपरेशन नहीं चलाया जा सकता, इसलिए सुबह सुबह पूरी टीम मौके पर पहुंची। भेड़िया का भेड़िया के जो पदचिन्ह थे वो भी वहां पर मिले। तो वन विभाग को ये बड़ी कामयाबी अब मिली है। ग्रामीणों ने भी थोड़ी राहत के साथ जरूर ली है। हालांकि अभी जो सरदार है जिसे अल्फा भेड़िया कहा जा रहा है उसे पकड़ना बाकी है, लेकिन राहत इस बात को लेकर है क्योंकि ये पूरे झुंड के साथ ही हमला करते थे। अब ये झुंड बिखर गया है और झुंड बिखर गया है, इसलिए अब वो लंगड़ा भेड़िया भी कहाँ छिपा होगा उसे तलाशना भी थोड़ा मुश्किल है। लेकिन अब वो हमले नहीं हो सकते, ये जरूर वन विभाग की तरफ से कहा जा रहा है जो पहले हो रहे।
पांचवा भेड़िया सर आज पकड़ में आया है, किस तरह से लगातार देख रहे हैं?
देखिए, पांचवा भेड़िया पकड़ में आया।
हाँ।
राहत की बात ये है कि अब एक और पकड़ लिया, कहानी ख़त्म।
हाँ। हाँ। छह भेड़ियों का पूरा झुंड दिखा था आपको।
हाँ, बहुत बड़ी बात होती है। छह भेड़ियों का ऑपरेशन, छह भेड़ियों को पहले से पहचान लेना और फिर उन्हीं छह भेड़ियों को पकड़ना बहुत बड़ा चैलेंज था।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
पांच पकड़ लिए, अब एक पकड़ लेंगे, फिर हमारी समस्या, हमारे जनपद के लोगों की समस्या ख़त्म हो जाएगी हमेशा हमेशा के लिए।
हाँ। आंखें सूजी हुई हैं, दो महीने से नहीं सोए हैं। कल भी आपसे रात में दो बजे रात में आपसे मुलाकात हुई थी, बात कर रहे थे आपसे, रात में भी आप यहीं पर थे, कैसे थे मतलब?
रात में इसलिए थे कि कल शाम को ही लोकेट हो गया था, पगमार्क हम देख लिए थे, पगमार्क के साथ चलते चलते हम पहुंच गए, फिर पगमार्क ख़त्म हो गया, हम समझ गए कि यहीं बैठा है।
हम्म।
तो लोकेशन हो गया, चूँकि अब मिल जाने के बाद फिर यहाँ से जाना संभव नहीं होता है। एक बड़ा अवसर था हमारे लिए, तो हम सब लोग यहीं रुक गए थे, हमारी टीम यहीं रुक गई थी। सुबह पाँच बजे ही हम लोगों ने अपना काम करना शुरू कर दिया। साढ़े छः बजे तक हमने उसको कैप्चर कर लिया।
जल्द से जल्द अल्फा भी पकड़ लिया जाएगा जो छठा है, हाँ।
जो भी छठा है हम उसको पकड़ लेंगे, जल्दी पकड़ लेंगे।
अच्छा सर, सर बस सर एक सर आखिरी सवाल है, इसका भी क्या मतलब जांच भी किया जाएगा, डी एन ए परीक्षण भी करा जाएगा कि ये आदमखोर था कि नहीं था?
देखिए, वो चीज़ तो क्योंकि दो तारीख के बाद कोई घटना नहीं घटित हुई है, इस वजह से हमारे उच्चाधिकारी जैसा निर्णय लेंगे उसी हिसाब से कार्रवाई होगी।
अच्छा बस सर एक सर आखिरी सवाल, क्योंकि भेड़िया को कि जब हम लोग देखते हैं कि भेड़िया किस तरीके से मतलब मतलब कामकाज करते हैं चालढम की, तो उसमें ये होता है कि वो जि, जितना भी उनका मतलब झुंड होता है, कोई भी मांस होता है, उसको वो मिल बांट कर ही खाते हैं, तो ऐसा हाँ
यही होता है, इसीलिए हमने कहा ना कि छा, इसीलिए छा के छः को पकड़ना पड़ा ना, इसीलिए छः थी, छः को पकड़ना पड़ा, उसमें से एक ही नहीं, छा के छः कल्पित थे, छठा हम पकड़ लेंगे।
हाँ जल्द से जल्द छठा भी पकड़ लिया जाए। ठीक है, तो ये देखिए, ये इस वक्त अजीत प्रताप सिंह हम लोग के साथ मौजूद थे, डी एफ ओ हैं ये, और इनका कहना यह है कि पांचवा भेड़िया पकड़ लिया गया है, राहत की सांस ले ली है, बहुत बड़ी बात है, और अब जल्द से जल्द छठा भेड़िया पकड़ लिया जाएगा। कैमरा पर्सन राहुल राय के साथ शिवांक मिश्रा, जी मीडिया, Bahraich.
तो छठे भेड़िए को भी पकड़ा जाएगा और बहुत जल्दी, क्योंकि काफी मुश्किल भरा ये पूरा ऑपरेशन अभी है। इससे पहले का जो ऑपरेशन, जो पांचवा भेड़िया पकड़ा गया, उसे पकड़ना भी काफी मुश्किल था। एक महीने से लगातार टीम कोशिश पूरी कर रही थी, हर जगह टीमें लगी थी, थर्मल कैमरे से नजर रखी जा रही थी, ड्रोन कैमरे से नजर रखी जा रही थी, लोकेशन ट्रेस की जा रही थी, लेकिन उसके बावजूद भी जब टीम पहुंचती थी तो ये भेड़िया फरार हो जाता था। लेकिन एक बड़ी राहत ग्रामीणों को जरूर मिली है, क्योंकि झुंड के साथ ये अटैक करते थे। अभी झुंड को झुंड बिखर गया है, पहले चार और फिर अब पांचवा भेड़िया पकड़ा गया है। अब कोशिश ये की जाएगी छठे भेड़िए को पकड़ने की।
आ जाइए, आ जाओ।
तो तमाम अधिकारी इस वक्त मौजूद हैं मौके पर, क्योंकि ये बड़ी सफलता मिली है। सुबह सुबह।
Bahraich में मौजूद हैं और Bahraich में इस वक्त वन विभाग की उस टीम के साथ हैं जिसने पांचवा भेड़िया को पकड़ने में पूरी निर्णायक भूमिका निभाई। इस वक्त रेणु सिंह जी हम लोग के साथ मौजूद हैं। मैम, किस तरह से आप देखती हैं पांचवा भेड़िया पकड़ा गया, इसके बारे में थोड़ा सा?
देखिए, पांचवा भेड़िया पकड़ा गया है, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। ये रेस्क्यू हो गया है। चार हमने पहले रेस्क्यू किए थे, आज एक रेस्क्यू कर लिया, पांच हो गए। ये कल शाम को हम लोगों ने इसको नथुआपुर पुर में इसने एक बकरी उठाई थी और उसके बाद फिर इसके पग मार्क्स मिले थे। तो डी एफ ओ साहब जो है अजीत, इन्होंने पग मार्क्स उसके ट्रैक किए और रात भर हम लोग इसको ड्रोन के माध्यम से हम लोगों ने इसकी लोकेशन ले ली थी और हम इसको देख रहे थे।
डिपो साहब से तो मुलाकात भी हमारी हुई थी, रात में ढाई बजे तक यहीं पर थे, लोकेशन पर ही थे ये।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी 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 is very hard working D F O, बहुत बहुत अच्छे हैं ये और इनकी टीम मेरे। तो रात भर हम लोगों ने इनफैक्ट ये ट्रैक कर लिया था और ड्रोन से ट्रैक किया था, लेकिन बहुत ज़्यादा ड्रोन इसलिए नहीं नहीं दौड़ाया क्योंकि ड्रोन से अब जो उसका बिहेवियर है ना, जैसे ही ड्रोन आता है वो भागने की कोशिश करता है, क्योंकि उसको मालूम चल गया कि इससे पहले जितने भी हैं जब ड्रोन आता है तो उसके साथ ही गायब होना शुरू हो जाते हैं। They are very intelligent animals. तो इस बार हम लोगों ने ऑफकोर्स ये भी अच्छी बात थी कि पग मार्क्स भी दिख गए और उसका वो दिखता चला चला गया और उस बाद उसको ट्रैक किया हम लोगों ने।
हाँ।
और चूंकि रात हो गई थी तो रात को ऑपरेशन नहीं करते हैं, मॉर्निंग में हम लोगों ने इस इस एनिमल को हम लोगों ने रेस्क्यू कर लिया।
अब मैम बस खाली एक भेड़िया बचा है, तो मतलब उसके ऊपर क्या आप आश्वासन देना चाहेंगे गांव वालों को? और ये जो लगातार र्यूमर जो मतलब फ्लोट मतलब मतलब फ्लोट होते हैं, सी आर को देखकर भेड़िया घोषित कर दिया जाता है या किसी अन्य जानवर को, कुत्ते को देखकर भेड़िया घोषित कर, तो उसके ऊपर क्या कहेंगे?
नहीं देखिए, एक तो अफवाह बिल्कुल नहीं फैलाना चाहिए। पहले तो यदि कोई चीज़ दिखाई दे रही है वन विभाग को बुलाएं, बताएं, पहले कंफर्म कर लें कि वो कौन सा एनिमल है, उसके बाद ही बाद ही उस पर बात की जाए। अननेसेसरी अफवाह फैलाने से बहुत दिक्कत होती है, गांव वालों को दिक्कत होती है, पब्लिक को दिक्कत होती है, वो नहीं करना चाहिए। और हम लोगों ने पैम्फलेट्स बांटे हुए हैं, बताया है कि सबके पग मार्क्स किस तरह के होते हैं, भेड़िए का कैसा होता है, कुत्ते का कैसा होता है, सियार का कैसा होता है। तो अफवाहों और पे बिल्कुल ध्यान नहीं देना चाहिए। और आपके चैनल के माध्यम से भी निवेदन करना चाहूँगी सबसे कि अफवाहों पर ध्यान न दें। यदि कोई चीज़ आपको दिखती है तो हमारे जो फ़ोन नंबर्स हैं वो सर्कुलेटेड हैं, आप उनसे बात करें और हमारा कमांड सेंटर सेंटर भी सेटअप है, वहाँ बात कर लें।
तो बस अब खाली एक बचा है, जल्द से जल्द वो भी पकड़ में आ जाएगा।
जी एक बच्चा है, पूरी कोशिश करेंगे, प्रयास प्रयास है जी। Thank you.
तो देखिए जिस तरह से अभी इस वक्त बहराइच का जो प्रशासन है, जिस तरह से आज पांचवा भेड़िया पकड़ा गया है, उसके बाद लगातार अपनी पीठ भी भी थपथपाई जा रही है और लगातार एक दूसरे को बधाइयाँ दी जा रही हैं। कैमरा पर्सन राहुल राय के साथ शिवांक मिश्रा, जी मीडिया, बहराइच।
तो पगमार्क मिले थे, जिसके बाद लोकेशन ट्रेस की गई और उसके बाद ये सफलता हाथ लगी है। तमाम टीमें इस वक्त मौजूद हैं वहां पर, क्योंकि सुबह ही ये पूरा ऑपरेशन चला और उसके बाद ये सफलता मिली है। पांचवा भेड़िया पकड़ा गया है, जिसको आप देख सकते हैं पिंजरे में। और फिलहाल इतना।